नमस्कार दोस्तों, dd react के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग वीडियो है और ये वीडियो है सना अमजद का और इसका टाइटल है KHAN SIR rejected 107 crore offer free education in India versus Pakistan. तो जैसा कि हम सब खान सर को जानते हैं, पटना वाले खान सर हैं अपने, मेरे ही स्टेट के हैं और हमें बड़ा प्राउड फील होता है उन पर, जिस तरह से वो काम करते हैं, जिस तरह से वो बच्चों की मदद करते हैं। ज़रूरत होती है तो पैसे बिल्कुल नहीं लेते और जो जो थोड़ी बड़ी फीस रखी भी वो बहुत मतलब नॉमिनल है और उनके पढ़ाए बच्चे आज बड़े-बड़े ऑफिसर बने हुए हैं देश भर में अलग-अलग जगहों पर। तो आइए देखते हैं कि भाई पाकिस्तान में उनके इस रिजेक्शन पर उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया था, तो क्या कहती है पाकिस्तान की जनता, चलिए देखते हैं।
सर, इस दौर में ऑनलाइन एजुकेशन कितनी वैल्यू रखती है?
इस दौर में जब से ये कोरोना आया था ना पूरी दुनिया में, तो ऑनलाइन जो एजुकेशन है ये तो पूरी दुनिया पे छा गई है।
अच्छा।
यानी अगर आप ये कह सकते हैं कि 100 में से 99% लोग जो है ना ऑनलाइन एजुकेशन को चूज़ कर रहे हैं।
सर, अगर हम बात करें ऑनलाइन फ्री एजुकेशन की, तो पाकिस्तान में क्या आपको लगता है कि कितने परसेंट जो है यहाँ के एजुकेशनल इंस्टीट्यूट या यहाँ के जो टीचर्स हैं वो ऑनलाइन फ्री एजुकेशन देते हैं?
मुझे तो लग रहा है कोई भी नहीं देगा।
अच्छा।
फ्री एजुकेशन तो यहाँ पे कोई भी नहीं देगा। हाँ, कोई इदारा हो, जैसे ईदी का इदारा है, जैसे कोई और ट्रस्ट के इदारे हैं, वो अगर ऐसे करें तो शायद वो मुमकिन माना जा सकता है। कोई पाकिस्तान में कोई आम बंदा या कोई सियासी बंदा फ्री एजुकेशन ऑनलाइन नहीं दे सकता।
क्या वजह है इसकी?
इनमें ना इनको पता नहीं है ना, अभी किसी भी चीज़ का नॉलेज नहीं है। अगर इनको नॉलेज हो कि ऐसे पढ़ाई करवाने से कितना फ़ायदा होगा तो मुझे लगता है फिर ये ज़रूर करेंगे।
सर, आपको पता है सर खान नाम से इंडिया में एक एजुकेशनल चैनल है। सर खान को 107 करोड़ की ऑफर दी गई है, लेकिन उन्होंने ठुकरा दी है सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि वो अपने यूथ को फ्री एजुकेशन देना चाहते हैं। क्या कहेंगे, कितनी बड़ी बात है, 107 करोड़ की उन्होंने ऑफर ठुकरा दी है ताकि वो अपने नौजवानों को जो है मुफ्त में तालीम दे सके।
अच्छा, वैसे क्लियर कर दूं, पाकिस्तान की जनता जो मुझे सुन रही है, देख रही है, उनको लिए ज़रा आसान हो जाएगा कि 107 करोड़ का मतलब हुआ कि इसे 3 से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, मतलब 320 करोड़ का ऑफर है अगर पाकिस्तानी रुपए में देखा जाए तो। तो पाकिस्तानी रुपए में 320 करोड़ रुपए का ऑफर जो है वो खान सर ने ठुकरा दिया।
देखें जी, इंडिया हमसे बहुत बड़ा मुल्क है, उनकी तालीम भी हमसे बहुत ज़्यादा आगे है। वहाँ पे मुमकिन है कि उनको एक करोड़, एक करोड़, एक
एक करोड़ सात लाख, एक सौ सात करोड़,
एक सौ सात करोड़ वहाँ पे उनको ऑफर हो सकती है। लेकिन अभी तो हमारे पास तो इतना बड़ा कोई ऑप्शन ही नहीं है कि कोई इतनी फ्री एजुकेशन देने में देता हो और उसको इतनी भी ऑफ़र हुई हो। हम तो ये मान ही नहीं ना सकते कि पाकिस्तान में ऐसे कोई हो। अगर हो तो हो सकता है जैसे उन्होंने ठुकरा दिया वैसे हमारे पाकिस्तानी भी ठुकरा दें।
अच्छा, आपको लगता है कि पाकिस्तानी 107 करोड़ की ऑफर को ठुकरा सकते हैं सिर्फ लोगों को फ्री एजुकेशन देने के लिए?
हाँ जी। सर ये एक सदका जारिया है ना, हो सकता है ठुकरा दे।
अच्छा,
बड़े बड़े दुनिया के अच्छे बंदे हैं पाकिस्तान में जो ठुकरा सकते हैं।
सही। सर, अगर हम ऑनलाइन एजुकेशन का कंपैरिजन करें तो क्या आप स्कोप देख रहे हैं इंडिया और पाकिस्तान में ऑनलाइन एजुकेशन कहाँ की बेहतर है?
मुझे तो इंडिया की बेहतर लग रही है, हमारी तो इतनी बेहतर नहीं है, हमें बेहतर करनी चाहिए। हाँ जी।
आपको लगता है कि पाकिस्तान में ऑनलाइन एजुकेशन है उस तरह से जितना बाकी कंट्रीज़ में दी जा रही है?
वैसे नहीं है, वैसे नहीं है, बाकी कंट्री में हमसे ज़्यादा अच्छी है।
क्योंकि सर यहाँ पे तो एक तो इंटरनेट प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, दूसरा आजकल यहाँ पर बिजली के मसाइल बड़े पैदा हुए हुए हैं, तो बच्चों ने यहाँ पे ऑनलाइन एजुकेशन कैसे हासिल करनी है, सवाल ये है।
मेरा बेटा खुद पढ़ता है ऑनलाइन, जब स्कूल से आती है ना तो वो कुछ तो काम अपनी ममा से करवा रहा होता है, कुछ वो खुद कर रहा होता है और देखता है कि मैं ये बहाना लगा सकता हूँ जो आपने अभी कहा है, बिजली का बहाना लगा सकता हूँ, इंटरनेट का बहाना लगा सकता हूँ कि जो टावर है वो चल ही नहीं रहा था जी, इसलिए मैं ऑनलाइन हो नहीं सका हूँ। ये बिल्कुल ऐसे ही है पाकिस्तान में।
लेकिन सर पाकिस्तान के बहुत सारे इलाके अभी भी ऐसे हैं जहाँ पे ना तो इंटरनेट है और ना ही बिजली है।
ये हुकूमत जो है ना मियाँ शहबाज शरीफ, ये पूरी कोशिश कर रहे हैं कि कम अज़ कम इंटरनेट और बिजली तो पूरे पाकिस्तान में हो, और मुझे उम्मीद है कि 2023 के एंड में इंटरनेट पाकिस्तान की गली गली में पहुंच जाएगा।
सर आपको नहीं लगता कि फिजिकल एजुकेशन से ऑनलाइन एजुकेशन ज़्यादा बेहतर है?
नहीं नहीं, फिजिकल भी होनी चाहिए ना एजुकेशन, फिजिकल हो ना, जब स्कूल जाना आना, दोस्तों से मिलना मिलाना, ये बहुत अच्छी है, बच्चे इससे खुश भी रहते हैं। ऑनलाइन में तो बच्चे फंस जाते हैं, आज दौर ही नहीं है कि बच्चों को बाहर निकाला जाए, बच्चों को खेलने का टाइम नहीं है। बच्चे स्कूल जाते हैं तो खेलते हैं तो साथ दिमागी तौर पे भी फिट रहते हैं और पढ़ते पढ़ने में भी फिट रहते हैं।
आपका नाम?
मेरा नाम एहसास है।
सर आप पाकिस्तान में ऑनलाइन एजुकेशन का क्या स्कोप देख रहे हैं?
पाकिस्तान में स्कोप है भी और नहीं भी। पाकिस्तान में एजुकेशन का स्कोप इस तरह है कि लोगों को अभी तो अवेयरनेस नहीं है फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल। तो पहले तो गवर्नमेंट लेवल पे एजुकेट करना चाहिए। अ, हमारी जो भी अवाम है उसको एजुकेट करें और फैसिलिटेट करें फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल कि वो अपना जो है ऑनलाइन उनके पास इंटरनेट की फैसिलिटी होनी चाहिए। आप देखें कि बहुत से देहात हैं जहाँ इलेक्ट्रिसिटी भी अभी नहीं है, तो उसकी वजह से अभी तो फर्स्ट स्टेप भी इनको पूरा करना चाहिए।
बिल्कुल।
और आपको मुल्की हालात का भी पता ही है किस तरफ जा रहे हैं, तो ये चीज़ है।
आपको पता है इंडिया में एक खान सर के नाम से बहुत बड़ा एजुकेशनल चैनल है, उन्हें 107 करोड़ की ऑफ़र हुई है जो कि उन्होंने ठुकरा दी है, ये कहकर कि वो सिर्फ़ और सिर्फ अपनी यूथ को फ्री एजुकेशन देना चाहते हैं, जिसके लिए उन्होंने 107 करोड़ की इतनी बड़ी अमाउंट की ऑफ़र ठुकरा दी है। क्या कहेंगे आप?
देखें जी, बात ये है कि आपका पेट्रियटिज्म तो आपके अपने अंदर होना चाहिए ना। अब हमारे यहाँ पे तो बिज़नेस बन गया एजुकेशन। हम आप यहाँ पे जितने भी इंस्टीट्यूट देखें, उनकी फीसेस देखें, आप देखें कितना महंगा हो गया है। अब लोगों के सोर्स ऑफ इनकम है नहीं, तो वो कैसे बेयर करेंगे, कैसे ये चीज़ों को करेंगे? हमारे में वो चीज़ नहीं है। अब कोई भी बंदा है वो यही करता है कि अपना बिज़नेस बना लेता है हर चीज़ को ना। मेडिकल में देख लें, आप एजुकेशन में देख लें, तो इसमें आपको आसानियाँ पैदा करनी चाहिए और आपको ख़ुद से अपना पार्ट प्ले करना चाहिए, अपना शेयर डालना चाहिए कम्युनिटी के अंदर।
तो सर, पाकिस्तान में ऑनलाइन एजुकेशन या फ्री एजुकेशन की हम बात करें तो किस हद तक फ्री एजुकेशन मौजूद है?
है ये बिल्कुल हम इससे इनकार भी नहीं कर सकते कि बिल्कुल नहीं है। काफ़ी हमारे भी चैनल्स हैं जो आ, कर रहे हैं, जैसे आप लोग भी मेहनत कर रहे हैं, आप लोग भी इस चीज़ को अवेयरनेस लेकर आ रहे हैं, तो इसी तरह और भी आ, हैं इस तरह के अपना शेयर डालते हैं, पर वो काफ़ी नहीं है। उसके लिए अभी हमें बहुत अभी जो है ना इसमें मेहनत की ज़रूरत है, तो इसमें भी टाइम लगेगा।
इंडिया और पाकिस्तान का अगर हम फ्री एजुकेशन या ऑनलाइन एजुकेशन का कंपैरिजन करें तो क्या फ़र्क देखते हैं इंडिया और पाकिस्तान की ऑनलाइन फ्री एजुकेशन का?
मैडम बहुत ज़्यादा फ़र्क है। देखो वही फिर बात है कि वहाँ पे आपका जितना आईटी बेस्ड सिस्टम है वो हमसे बहुत एडवांस है। इंडिया का हमसे बहुत ज़्यादा एडवांस है और वो हमसे बहुत आगे हैं। तो हम लोग तो अभी अब बेसिक्स में ही जो चीज़ों से बाहर नहीं निकले, तो अभी ये हम उनको मीट करने में भी बहुत टाइम लगेगा। बहुत इसके लिए अभी चाहिए कि गवर्नमेंट भी अपने आप को करे, बेहतर करे।
सर कहते हैं कि कोई मुल्क तब तक तरक्की नहीं करता जब तक उसका एजुकेशनल निज़ाम बेहतर ना हो, क्योंकि एजुकेशन निज़ाम जो है किसी भी मुल्क की बुनियाद होती है। तो आप पाकिस्तान का एजुकेशन सेक्टर कैसा देख रहे हैं?
मैडम आप अपना बजट में देखें कि पाकिस्तान ने एजुकेशन के लिए कितना बजट रखा हुआ है, कुछ भी नहीं रखा। गो स्कूल हैं, कहीं पे भी नहीं है पढ़ा, जहाँ भी आप देखें तो लोगों के गरीब बच्चे हैं, उनको कौन पढ़ा रहा है? कोई भी नहीं कर रहा है इस चीज़ को। तो ये तो ज़ाहिर सी बात है आपके गवर्नमेंट लेवल पे चाहिए कि इस तरह के आपको कोई इंस्टीट्यूट्स डेवलप करें जहाँ पे इन जिनके पास पैसे नहीं हैं वो आके फ्री एजुकेशन हासिल करें।
और जो यहाँ पे सरकारी स्कूल हैं जहाँ पे फ्री एजुकेशन दी जाती है, मेरा दिल तो नहीं मानता कि मैं अपने बच्चे को सरकारी स्कूल में पढ़ने के लिए भेजूँ, क्योंकि वहाँ पर जो एजुकेशन का मेयार है उससे बेहतर है कि आप अपने बच्चे को पढ़ाएं ही ना।
नहीं मैडम, ऐसा भी नहीं है। अभी आपने देखा काफ़ी हमारे गवर्नमेंट के स्कूल भी इंग्लिश मीडियम हो गए हैं अब, तो गवर्नमेंट कर तो रही है पर उस तरह नहीं कर रही जिस तरह इनको करना चाहिए ना।
मेरे घर के सामने एक सरकारी स्कूल है, यकीन करें वहाँ से टीचरों की ऐसे दहाड़ने की, ऐसे चीखने की आवाज़ें आ रही है जैसे टीचर नहीं गुंडे हो वहाँ पर।
बिल्कुल सही है। नहीं मैडम, इसमें ये है कि आपका जो कल्चर है ना वो बड़ा बेस करता है, क्योंकि बेसिकली बच्चों को तो एजुकेट करना आपने, आप पढ़ते किस लिए हैं? आप एक अच्छे शहरी बनने के लिए। आप में अगर तहजीब और वो चीज़ नहीं है तो आप किस तरह समझते हैं कि आप अच्छे शहरी बनेंगे? खाली पढ़ना मकसद नहीं होता, उससे आपको सलीका और तरीका आना चाहिए। तो ये चीज़ें आप देखें नहीं है गवर्नमेंट के।
तो इंडिया
वैसे मैं आपको बता दूं कि मैं भी सरकारी स्कूल का पढ़ा हूं, सरकारी कॉलेज का पढ़ा हूं, सरकारी यूनिवर्सिटी का पढ़ा हूं। मैंने भी कोई प्राइवेट में पढ़ाई नहीं करी है, शायद फर्स्ट या सेकंड तक की होगी, उसके बाद तो मैं सरकारी स्कूल में आ गया था। तो सरकारी स्कूल जो प्राइमरी स्कूल है, जो मिडिल स्कूल है, जो हाई स्कूल है, जो कॉलेजेस हैं, वो सब सरकारी स्कूल से मैंने पढ़ाई की है। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि हमारे यहाँ भी सरकारी स्कूलों में बहुत अच्छी हाई फाई पढ़ाई की जाती है, ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ, अब चूंकि हमारी कुछ मजबूरी थी तो हम उस समय सरकारी स्कूल में पढ़े, लेकिन पढ़ने के बावजूद भी आज आप देखिए कि आज इतना बुरा नहीं हूँ मैं, मैं भी अच्छा शहरी हूँ और अपना घर परिवार चला रहा हूँ, अच्छे तरीके से चला रहा हूँ। और अब तो मैंने अपनी कंपनी बना ली है, कंपनी चला रहा हूँ, बिजनेस कर रहा हूँ, और वो भी कंटेंट क्रिएशन का बिजनेस कर रहा हूँ। तो मुझे लगता है कि मुझे अपने बारे में अगर मैं सोचता हूँ तो मैं बोलता हूँ ठीक है, मैं, मैं अच्छा कर रहा हूँ, मैं बुरा नहीं कर रहा हूँ, मैं समाज के लिए भी अच्छा कर रहा हूँ, मैं देश के लिए भी अच्छा कर रहा हूँ, एक बेहतर शहरी हूँ, मैं रूल्स नहीं तोड़ता, मैं रूल्स को फॉलो करता हूँ। लोग जो मुझे जानते हैं, जो सैकड़ों लोग हैं जो मेरे दोस्त हैं, जो रिलेटिव्स हैं, वो सब जानते हैं कि मैं एक बेहतर इंसान हूँ। तो मुझे लगता है कि आ, समाज का, परिवेश का और कल्चर का भी बड़ा फ़र्क पड़ता है किसी के ग्रूम होने में, बड़ा फ़र्क पड़ता है वो। तो सिर्फ स्कूल ही नहीं, हमारा जो घर है, परिवार है, समाज है, किस जगह पे रहते हैं हम, हमारे यहाँ समाज में लोगों की सोच कैसी है, तो उससे भी आप ग्रूम करते हो, आप डेवलप होते हो। तो मुझे लगता है कि ये बहुत ज़्यादा मायने रखता है हमारी संस्कृति में, हमारे कल्चर।
एजुकेशन में किस हद तक आगे निकल चुका हुआ है अपनी अपनी आवाम को, अपनी यूथ को एजुकेट करने में?
More than double, more than double, more than double है। ये फैक्ट को मानना चाहिए। बेशक वो हमारे दुश्मन है, पर ये है कि वो हमसे बहुत आगे हैं। फिर भी एजुकेशन में आप उनकी जितनी भी डिस्कवरीज हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, उनमें काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है। इवन हम लोग तो बांग्लादेश से भी पीछे हो गए हैं, जो हमारे से अलग हुआ था, हम तो उनसे भी पीछे हैं। आप एक करेंसी रेट के हिसाब से देख लें आप कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें इन्हीं चीज़ों पे बेस करती हैं।
अगर हम बात करें आज के इस दौर की, तो आज के इस दौर में ऑनलाइन एजुकेशन कितनी वैल्यू रखती है?
मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और इसकी जो इम्प्लीमेंटेशन है वो हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए, बल्कि हमारे मुल्क में भी और ओवरऑल जिस तरह दुनिया में मतलब कि एक कंपटीशन है इसका, और ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है।
सही सर, अगर हम ऑनलाइन फ्री एजुकेशन की बात करें तो क्या लगता है पाकिस्तान में कितने परसेंट जो है वो ऑनलाइन फ्री एजुकेशन स्टूडेंट्स को, यूथ को, पाकिस्तान के बच्चों को दी जाती है?
मोस्टली जो है ज़्यादातर तो वैसे पीछे अगर थोड़ा सा माजी में जाएँ तो हमारा जिस तरह कोविड के दिनों में हंड्रेड परसेंट ही चल रहा था, लेकिन अभी भी है।
लेकिन वो फ्री तो नहीं था।
सॉरी, हाँ फ्री नहीं था वो, लेकिन यह है कि उसमें मतलब कुछ एन जी ओज़ काम कर रही हैं हमारा, मतलब जिस तरह गवर्नमेंट के इदारे हैं, सोशल सिक्योरिटी का इदारा हो गया और कुछ प्राइवेट एन जी ओज़ हैं हमारी, वो मतलब बीच बीच में जितना उनका कंट्रीब्यूशन है वो कर सकते हैं वो कर रहे हैं।
सर इंडिया के खान सर हैं जिनका एक एजुकेशनल चैनल है, उन्हें 107 करोड़ की ऑफर हुई जो कि उन्होंने ठुकरा दी, सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि वो इंडिया की यूथ को वहाँ बल्कि ओवरऑल जो जो उन्हें देखता है पूरे दुनिया से वो उनको फ्री एजुकेशन देना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने 107 करोड़ की ऑफर को ठुकरा दिया। क्या कहेंगे उनके इस इकदाम को?
देखें, पहले नंबर पे तो पाकिस्तान का और इंडिया का कंपैरिजन ही नहीं है, ठीक है।
सही।
वो लोग अपने जो उनका नैरेटिव है या उनका जो मतलब कि गोल्स हैं, जो प्लान है,
अच्छा, बीच में रोक रहा हूँ, एक बात याद आ गई। नॉर्मली जैसा पाकिस्तानी रिएक्शन वीडियोस में होता है कि मुझे अच्छा लगा कि अभी तक किसी ने, जब खान सर का नाम लिया गया तो अभी तक किसी ने ये नहीं कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं और आ, आ, हम हमारी पहचान यही है, हम ये कर सकते हैं और बाकी कोई नहीं कर सकता। हिंदू बनिया तो बिल्कुल भी नहीं कर सकता क्योंकि हिंदू बनिया लालची होता है। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि कम से कम किसी एक पाकिस्तानी ने अभी तक ये बात नहीं कही। अब आगे वीडियो में कह दे तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन अभी तक तो नहीं कही है। तो चलिए, अच्छा है ये, अच्छा लगा।
उनकी इम्प्लीमेंटेशन बड़ी स्ट्रॉन्ग है, उनकी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ बड़ी ज़बरदस्त हैं एजुकेशन के मामले में, टेक्नोलॉजी के मामले में। उसके अलावा हर तरह से जो मतलब उनका एक कह लें कि डोमिनेंस है इस टाइम, मतलब चाइना के बाद इंडिया जो है वो इस टाइम सेकंड टॉप जो है ना है, तो उनमें मतलब ये चीज़ें आ सकती हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में ये चीज़ें नहीं हैं। उसकी रीज़न ये है कि यहाँ पे रिसोर्सेज नहीं है, लिमिटेड रिसोर्सेज हैं और उस तरह से वो लोग जो हैं मतलब आगे नहीं आते, मतलब खैर सगाली के जज्बे से आगे नहीं आते और उसकी वजह से ये फुकदान है यहाँ पे।
आपको नहीं लगता कि हमने यहाँ पे हर चीज़ को बिजनेस बना लिया, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो हेल्थ सेक्टर हो या फिर चाहे कोई भी निज़ाम हो, हम यहाँ पर अपनी लोगों के लिए काम करने की बजाय पहले अपनी जेब को देखते हैं, उसके बाद लोगों की फलाह बहबूद के लिए कोई काम करते हैं?
डेफिनेटली ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है, इसी तरह ही है। और, और हो भी क्यों ना, क्योंकि रीज़न ये है कि पीछे वही बात पीछे पहले जो की है मैंने कि मतलब रिसोर्सेज नहीं है, कोई साइड इनकम नहीं है, मतलब लोगों का जो एक सर्कल है वो कोई वाइड नहीं है ज़्यादा, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। और मोस्टली लोग जो है ना फिर उसी जो है ना चीज़ को प्रोफेशन बना लेते हैं जहाँ से इनकम अच्छी आ रही है, जहाँ से मतलब कि एक मतलब कि उनको लगता है इसका स्कोप हाई है और आजकल नो डाउट यहाँ पे हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा जो है इसका क्या कहते हैं अपना एजुकेशन का बिज़नेस बहुत हाई जा रहा है और उसकी जो क्या कहते हैं अपना कंपटीशन भी है उसमें बहुत ज़्यादा, चाहे वो हमारे प्राइवेट कॉलेजेस हैं या हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं या हमारा ट्यूशन का निज़ाम है, हर तरह से जो है ना वो पैसे जो है ना वो ठीक ठाक ले रहे हैं।
आपको पता है कि तमाम इस्लामिक कंट्रीज़ में यूनिवर्सिटीज़ की तादाद एक तरफ और इंडिया में यूनिवर्सिटीज़ की तादाद एक तरफ। इंडिया में तमाम इस्लामिक कंट्रीज़ से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ पाई जाती हैं।
हाँ, ज़ाहिर सी बात है, वो उनकी पॉपुलेशन भी उस हिसाब से है ना, पॉपुलेशन ही मैटर करती है, हर चीज़ से लिंक करती है आप आपकी ना। जब पॉपुलेशन उनकी बहुत ज़्यादा है तो उस हिसाब से फिर उनका चाइना भी इसी तरह ही है, इंडिया की सिर्फ बात नहीं है, चाइना भी इसी तरह ही है। तो बात करने का मकसद ये है कि पाकिस्तान में जिस तरह की पॉपुलेशन उस हिसाब से यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा जो है ना हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हैं।
भाई साहब <laughs> ज़रा चेक कर लीजिएगा फैक्ट्स। वैसे दुनिया की पांचवी या छठी सबसे बड़ी आबादी वाली कंट्री हैं आप, तो आबादी के हिसाब से, पॉपुलेशन के हिसाब से आप भी कम नहीं हैं, 25 करोड़ के आसपास हैं। और बहुत सारे देश हैं जिनकी जनसंख्या 25 करोड़ नहीं है। इनफैक्ट अमेरिका की आबादी भी जो है वो 30 से 35 करोड़ के बीच है, लेकिन वहाँ पर जो कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो आपसे ज़्यादा हैं, आपसे बेहतर हैं, उनके वर्ल्ड में रैंकिंग बहुत शानदार है। तो ये पैमाना नहीं हो सकता कि आबादी अच्छी है, आबादी ज़्यादा है तो आपके पास यूनिवर्सिटीज़ ज़्यादा हो जाएंगी, कॉलेजेस ज़्यादा हो जाएंगे, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। इच्छा होनी चाहिए, विजन होना चाहिए, पॉलिसी होनी चाहिए, तब जाकर होता है ये।
क्या आप पाकिस्तान के एजुकेशन सेक्टर से सेटिस्फाइड हैं?
सेटिस्फाइड नहीं कहा जा सकता। उसकी रीज़न ये है कि हर इंडिविजुअल जो है ना यहाँ पे दरअसल सेल्फ मेड पर्सन ज़्यादा हैं, मतलब गॉड गिफ्टेड लोग हैं और अपनी सलाहियतों से जो है ना वो स्कॉलरशिप से जो है ना निकल जाए, आगे निकल जाए। अदरवाइज़ जो है ना मेजॉरिटी जो है वो बेचारी रह जाती है क्योंकि उनके पास सोर्सेज नहीं है, पैसे नहीं है। पैसे होंगे तो एजुकेशन होगी, अदरवाइज़ पैसे नहीं है तो फिर वो बेचारे रह जाते हैं। जो एवरेज स्टूडेंट होते हैं वो बेचारे रह जाते हैं और जो बिलो एवरेज होते हैं वो तो बिल्कुल ही जो है ना वो डाउन हो जाते हैं ना।
सर, अगर हम इंडिया और पाकिस्तान के ऑनलाइन एजुकेशन का कंपैरिजन कर लें तो क्या लगता है किसकी ऑनलाइन एजुकेशन इस वक्त ज़्यादा तेज़ी से ग्रो कर रही है और ज़्यादा बेहतर है?
बेहतर अगर टैलेंट की बात करें, अगर हम टेक्निक की बात करें, अगर हम अपनी जो है क्या कहते हैं अपना जो हमारे लोगों में सलाहियत है उसकी बात करें तो इंडिया बहुत पीछे है हमारे से। क्योंकि वो एक हजूम है उधर की।
वो कैसे?
अगर हम मतलब कि अगर हम देखें ना उनका क्या कहते हैं अपना जो क्रीम है, जो मतलब कि टैलेंटेड लोग हैं, वो कंपैरिजन हम हमारे साथ उनका हो सकता है वो ज़्यादा होंगे, लेकिन अगर हम उनकी एवरेज निकालें उसमें मतलब जो इंडिया की पॉपुल कुल आबादी की उसके साथ एवरेज निकालें तो वो लोग परसेंटेज में बहुत नीचे हैं हमसे। ये चीज़
सर, हैरत
<laughs> अरे भैया कुछ होश है या सुबह सुबह कोई चूरन खा लिया आपने? क्या बोल रहे हो आपको पता है? अच्छा इतना ही आगे हो तो आप बता दो दुनिया की टॉप मोस्ट कंपनीज में कोई एक पाकिस्तानी सीईओ बता दो जो जिसका नाम पूरी दुनिया जानती हो। अच्छा छोड़ो, स्पेस साइंस में कोई एक आपकी अचीवमेंट बता दो जिस पर पूरी दुनिया कहती हो अरे यार देखो पाकिस्तान के साइंटिस्ट ने क्या स्पेस में ये कमाल कर दिया यार, एक बता दो। अच्छा चलो वो भी छोड़ो यार, कोई एक, अ, बुक बता दो जो पाकिस्तान के किसी राइटर ने या प्रोफेसर ने या किसी ने लिखी हो और पूरी दुनिया में उसका नाम हो। मैं ऐसे सैकड़ों इंडियन बुक्स बता सकता हूं जो पूरी दुनिया में बहुत फेमस है। और इनफैक्ट छोड़िए, आपके पाकिस्तान में इंडियन बुक्स पढ़ाई जाती हैं, उनसे समझ में आती हैं लोगों को चीजें।
मुझे मेडिसिन पढ़े हुए तकरीबन पंद्रह साल हो गए हैं और उस वक्त भी हमने जो किताबें पढ़ी वो अस्सी फीसद से ज्यादा भारतीय ऑथर्स की लिखी हुई थी।
अच्छा जी। हम्म हम्म। ठीक।
इसी तरह इंजीनियरिंग में, कंप्यूटर साइंसेज में हमारे यहाँ आज भी यूनिवर्सिटियों में जो किताबें पढ़ाई
हम्म।
बिल्कुल सही कह रहे हैं।
जा रही हैं, जो साइंसी चीजें पढ़ाई जा रही हैं, उनमें बहुत ज्यादा ऐसी हैं जिनका ताल्लुक, जिन ऑथर्स का ताल्लुक भारत से है।
ठीक। हम्म।
और सॉरी,
भारत से है। अच्छा।
इनकरेज करते होंगे सर।
मैं मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप किसी इंटरनेशनल लेवल की भी साइंस रिसर्च की कोई किताब उठाएं तो उसके शुरू में क्रेडिट्स होते हैं जिनमें कोई तीस चालीस मुख्तलिफ प्रोफेसर्स के नाम होते हैं।
हम्म। हम्म।
हम्म।
बदकिस्मती से उनमें इक्का दुक्का किसी मुसलमान का नाम नजर आता है, वरना वहां भी यूरोप, अमेरिका और बहुत अब बड़ी तादाद में इंडियन और चाइनीज साइंटिस्ट का नाम।
जी आप दुरुस्त कह रहे हैं जी।
और आप बात करते हो कि जी हम सब आगे हैं। मैं इसीलिए कहता हूं हवा हवाई बातें मत किया करो पाकिस्तानियों, मत करो, आप लोगों का बहुत मजाक उड़ता है। रियलिटी पे आओ, हकीकत बताओ, फैक्ट्स बताओ। रियलिटी मान लेने में आप कमजोर साबित नहीं होगे या आपका, अ, जो इस्लाम है वो खतरे में नहीं पड़ जाएगा।
की बात है, ये मैं आपके मुंह से सुन रही हूँ, अदरवाइज़ पूरी दुनिया ये बात मानती है कि इंडिया के लोग, इंडिया की जो यूथ है वो बहुत ज़्यादा काबिल है। आप देखें वहाँ पे कितने बड़े-बड़े आईटी सेक्टर बने हुए हैं। इंडिया के शहर पूरे-पूरे जो हैं वो आईटी सेक्टर के नाम पर बने हुए हैं, आईटी हब है उनको आप देखें, यहाँ तक कि वहाँ पे सिलिकॉन वैली बनी हुई है, आईटी जो है इंस्टीट्यूट वहाँ पे कितनी बड़ी तादाद में मौजूद है। यहाँ पे पता है आपको जितनी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, अडोब, नोकिया, उन तमाम के सीईओज इंडियन हैं, जबकि पाकिस्तानी कोई नज़र नहीं आता। फिर आप कैसे कह सकते हैं कि पाकिस्तान टैलेंट के लिहाज से, काबिलियत के लिहाज से इंडिया से आगे है? चलिए अगर ये बात आपकी मान भी लेते हैं तो किसी एक बंदे का आप मुझे नाम बता दें जो किसी कंपनी का, किसी मल्टीनेशनल कंपनी का सीईओ। आपको पता है इस वक्त यूके के प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो भी इंडियन ओरिजिन है, यहाँ तक कि यूएस के इलेक्शंस में भी दो इंडियन ओरिजिन खड़े हुए हैं।
अच्छा अच्छा, नाम ऐसा मैं आप, आपको बहुत नाम है, ऐसी बात नहीं है कि मतलब नाम नहीं है मतलब, लेकिन मेन बात जो है ना मैंने आपसे जो कह दी है वो वही है, बाकी नो डाउट वो लोग
अच्छा। कोई एक नाम बता दें, अगर चलें आप गूगल कर लें, अगर आपके माइंड में नहीं आ रहा तो आप मुझे गूगल करके बता दें।
गूगल करके मैं मैं क्या बताऊँ आपको, अभी हमारा रिसेंटली सबसे बड़ी एग्जांपल जो है ना डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की है, ठीक है ना, जो कि मतलब मुशर्रफ दौर में मतलब उसको जो है ना वो अमेरिका के सुपुर्द कर दिया गया था, तो मतलब अगर वही रह जाती तो आपको पता है वो क्या चीज़ थी।
हम्म। ठीक है। इतने सालों में सिर्फ एक
आफिया सिद्दीकी टेररिस्ट, वही है ना, ये दिमाग में जो भरा है ना आपके दिमाग में जो भरा गया है। चलिए कोई बात नहीं, आफिया सिद्दीकी अगर इतनी अच्छी होती, इतना होता तो उनको यूएस की गवर्नमेंट पकड़ के ना ले गई होती। साजिशें रचने में आप कुछ भी करो, उसके बाद विक्टिम कार्ड प्ले कर दो, जी हमारे साथ तो देखिए साजिश हो रही है, पूरी दुनिया मुसलमानों के खिलाफ साजिश कर रही है। आफिया सिद्दीकी के बारे में जाके जाके जरा ढंग से पढ़िए कि उन्होंने क्या किया है और उसी की सजा पा रही हैं वो। अब इसमें मैं तो जानता हूँ 99.99% पाकिस्तानी कहेंगे उनके साथ धोखा हुआ क्योंकि वो पाकिस्तानी थी, वो मुसलमान थी और वो दुनिया को बदल देती और ऐसा करती वैसा करती। लेकिन आप लोग फिर सच्चाई से आप लोगों का वास्ता नहीं है, जो मानना है मानिए, दुनिया देख रही है कि आफिया सिद्दीकी कौन थी, कौन है और उनके साथ क्या हो रहा है, समझ रहा ना आप, बाकी करते रहिए।
एक ही बंदी निकली है, उसके अलावा कोई नहीं।
नहीं, वो बहुत से लोग हैं। अभी एक रिसेंटली एक और था, नाम मेरे जहन में नहीं आ रहा उनका, वो भी खातून ही थी जिनको ऑस्कर अवार्ड मिला था, तो उनका नाम मेरे जहन से स्किप हो रहा है।
अच्छा।
तो मतलब कहने का ये है कि मेजॉरिटी जो है ना अपना वो इंडिया की ही है। मैं मतलब इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहा हूँ, ये एडमिट करने वाली बात है कि वो लोग एजुकेशन में आगे हैं, हेल्थ सेक्टर में बहुत आगे हैं, टेक्नोलॉजी में उससे भी ज़्यादा आगे हैं, लेकिन मेन चीज़ ये है कि हमारे पास भी टैलेंट कम नहीं है अगर हम उनके साथ, क्योंकि हम उन्हीं का हिस्सा थे एक टाइम पे ना, मतलब मेरे भी फोर फादर्स इंडियन हैं, मतलब मेरे वालिद साहब की पैदाइश इंडिया की है।
जी जी बिल्कुल
तो कहने का मकसद ये है कि लोग एक ही हैं, सिर्फ यहाँ पे लीडरशिप नहीं है।
सही।
अगर लीडरशिप होती तो शायद हम भी उनसे उनसे बहुत आगे होना था हमने, लेकिन लीडरशिप ना होने की वजह से जो है ना ये सारा निज़ाम जो है ना हमारा ख़राब जा रहा है इस वक्त।
ये था हमारा आज का प्रोग्राम, आपने जानी पाकिस्तानी अवाम की राय। मेरा मानना यह है कि हमें अपनी ऑनलाइन एजुकेशन पर, ख़ास तौर पर फ्री एजुकेशन पर बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि कोई भी मुल्क तब तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक वहाँ का एजुकेशन निज़ाम बेहतर ना हो। आप किस बारे में क्या राय है, आप भी अपनी राय का इजहार कर सकते हैं नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में। इसी के साथ मुझे इजाज़त दे, पर जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।
देखिए बात तो सही है कि जब तक अगर आपका एजुकेशन सिस्टम बेहतर नहीं होगा आपका मुल्क ग्रो नहीं करेगा, क्योंकि एजुकेशन सिस्टम आपकी जो जनरेशन्स होती हैं उनको बेहतर करने की कोशिश में बहुत कामयाब कामयाबी मिलती है, उसमें मदद मिलती है। जैसा कि भाई साहब ने कहा कि जी हम हैं तो उन्हीं में से, बिल्कुल नहीं है भाई साहब, आप लोगों का माइंडसेट बिल्कुल अलग है। हमारे माइंडसेट में और आपके माइंडसेट में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अगर एक माइंडसेट होता ना तो आज पाकिस्तान भिखमंगा ना होता, आज पाकिस्तान की इमेज इतनी ख़राब नहीं होती, आज पाकिस्तान में टैलेंट जो आप कहते हैं ना, पता नहीं मुझे तो आज तक नहीं दिखा कि कहाँ घुसा हुआ है, एक एक दो नाम लेके 22 करोड़ में से, बाकी समझ में नहीं आता। इंडियन टैलेंट्स दुनिया में दिखता है और इंडियंस को ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि उनके अंदर बहुत ज़्यादा टैलेंट है। आप किसी भी इंडियन को ये कहते हुए नहीं सुनेंगे कि नहीं नहीं हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा टैलेंट है, हमें कोई इसका सबूत देने की ज़रूरत नहीं है। सबूत नहीं, हमारा काम बोलता है, हमारा रिजल्ट बोलता है। और रिजल्ट यही है कि टॉप मोस्ट इंडिया के जो आ, इंडिया के जो एमएनसीज हैं वहाँ पर इंडियंस बैठे हैं। बड़े बड़े जो इन्वेंशन किए गए हैं बहुत सारे, वो इंडियंस ने किए हैं। तो ये मत कहिए, माइंडसेट बहुत अलग है हमारा, आपके और हमारे माइंडसेट में मैच ही नहीं है, कोई मैच नहीं है माइंडसेट का। नहीं तो 75 इयर्स में कुछ तो कर पाते आप। अरे एक बाइक का तो इंजन बना ही पाते आप, ट्रेन का इंजन छोड़ दीजिए, बाकी तो छोड़ दीजिए, बाइक का इंजन तो बना ही लेते। खैर रही बात खान सर की, तो खान सर से हम सब बहुत प्यार करते हैं और खान सर को आ, खान सर हमारे लिए बहुत प्राउड फील करने वाली बात है। आ, उन्होंने जो काम कर दिया है इंडिया के एजुकेशन सिस्टम में, या जो जिन बच्चों के लिए उन्होंने काम कर दिया है, वो बहुत बड़ा काम है। वैसा काम नामुमकिन है। और सिर्फ खान सर ही नहीं, खान सर जैसे और भी कई सारे लोग हैं जो काम कर रहे हैं, जो शायद जिनको हम जानते भी नहीं है, जो गुमनामी में हैं। मैं आपको बताता हूँ, ट्विटर पे ही मैंने देखा कि एक पाकिस्तान अनटोल्ड नाम का एक ट्विटर हैंडल है, और वो पता है क्या करता है, वो पाकिस्तान से जो हिंदू अपनी जान बचाकर भागकर इंडिया आए हैं ना, उनके बच्चों को फ्री एजुकेशन दे रहा है। और फ्री एजुकेशन देने में उनको बुक्स, उनकी कॉपी, उनकी किताबें, उनकी उनका पेंसिल, उनका सब सब कुछ, वो सब कुछ फ्री दे रहे हैं। वो डोनेशन पे काम करते हैं। आप जाके चेक कर सकते हो, जोधपुर में बहुत बड़ा कैंप है, वहाँ पे शायद 300-400 बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, फ्री, सब कुछ फ्री है उनके लिए। तो ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है, बड़ी बात है। दिल्ली में भी शायद उनका कैंप है जहां तक मैं जानता हूं, और वहां पर भी बच्चे ऐसे ही एजुकेशन ग्रहण कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है कि ठीक है, उनके पास प्रॉब्लम है, सारी चीज़ें हैं, लेकिन वो एजुकेशन ले रहे हैं और वो जो पढ़ के निकलेंगे तो कुछ अच्छा ही करेंगे। तो ये है, ये सब हमारे संस्कार हैं, ये सब कुछ हमारे संस्कार हैं, हमारी परंपरा है। तो भाई आपने देख ही लिया, बाकी कमेंट में बताइएगा कि आप लोग क्या कहते हैं इस वीडियो के बारे में। तो जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।
दोस्तों अभी फाइनली वीडियो ख़त्म हो गया। I hope आप लोग पसंद आया होगा। पसंद आया तो सब्सक्राइब कर देना दोस्तों प्लीज़। बहुत मेहनत लगता है एक वीडियो बनाने में, और नया आए तो फॉलो कर देना। आप लोग को और एक नया वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।